जैसे कि बच्चा हम लोग पढ़ चुके हैं थैलस का पर्मे पढ़ चुके हैं थैलस का विलोम पढ़ चुके हैं आप लोग असो अक्सर पढ़ा होंगे पैथाग अस पर्मे पढ़ा चुके हैं अज हम लोग थैलस पर्मे का अनप्रियू करेंगे कि exercise कैसे हम लोग exercise 6.2 है exercise 6. 6.2 है को जचाए 6.2 में questions दिया हुआ है इसमें अनुपरियों करेंगे थायलस के परमिका एक बात ध्यान दिजिगा थायलस के परमिको यहाँ थायलस का परमिक या आधार समानुपातिक परमिक या basic proportionality theorem bpt basic proportionality थेओरम बीपीटी इस तरह दिया हो काथन वाला तो आप लोगों को बताए चुके हैं अब देखिए हम लोग इसमें थैलस के पर्मे काण प्रियो करेंगे किस तरह करेंगे हम लोग थैलस के पर्मे में क्या पढ़ेते हैं कि जब किसी भुजा के समान तर अन दोनों करें थैलस का पर्मे करते हैं अब देखिए अब देखिए इसमें क्या करेंगे कुश्चन कॉल करेंगे AD UNPART BD बराबर AE जो इसमें पहले लेंगे वही चीजिजिसमें AD पहले लिए है तो इधर AE पहले लेंगे AE upon EC अब देखो हमको यहाँ यक्स का माल चाहिए यक्स के अब क्या है 1.5 यह कहां से आया है थैलस कि पर्मे से देखो इदर AD कामान 1.5 दिया हुआ है और इधर देखो BD कामान 3 बराबर AE कामान 1 और EC कामान क्या दिया हुआ आपका X एक्स कामान चाहिए तो इसको एक तरफ कर लेते हैं और जिस कामान नहीं चाहिए उसको एक तरफ कर लेते हैं पहले हम लोग सॉल्फ कर लेते हैं इसको इसका गुड़ा इसमी होगा, इसका गुड़ा इसमी X बराबर 1.5 X का माँच आए एक तरह यह इसके साथ गोड़े में हैं इधर आगद का देगा, डिवाइड में जाएगा यहां से 10 मलूग को हम अटाएंगे उपर 0 होगया, 15, 19, 15, 15 दूना 30, X बराबर 2 सेंटी मीटर X बराबर क्या आया 2 सेंटी मीटर इसी तरह हम लोग इसको सॉल्ट कर ले रहे हैं देखो, इसमें भी इसमें क्या गहने हैंगे, इसमें देखो AD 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 हो गया, इसके बाद BD बराबर इसमें पहले यही लिए AD इसके बाद AE बराबर AE अपान EC देखो, AD क्या है, AD का मान क्या है, AD AD का मान आपका Y है, अब BD, BD का मान 7.2 AE का मान, देखो, AE किलना है, 1.8 इधर EC का मान 5.4 हो गया अब देखिए, इदर decimal के इदर एकन, decimal के इदर एकन, decimal के इदर एकन, decimal अटा दो हमको Y का मान चाहिए तो Y को एक तरफ कर लेते हैं, और सबको एक तरफ तो Y इदर divide में इदर आएगा, मुटिप्लाई में हो जाएगा तो Y बराबर क्या हो जाएगा दस्मलों तो अटा दियें, decimal के इदर एकन, decimal के इदर एकन, decimal के इदर एकन, decimal के इदर एकन, दस्मलों तो हट गिया, कोई दिकन नहीं, इदर क्या बचा, 7.2 ये आपका पहला सवाल था, अब इसी तरह हम लोग दूसरा सवाल लगाएगे देखो ये दूसरा कोईशन लिखा है, ये थैलस के पर्मी के विलोम से होगा इसमें कोईशन क्या लिखा है, पहले पढ़ लिया जाए निमलिखित में प्रतेक इस्थिति के लिए बताईए कि क्या EF, EF समांतर है क्योवार के, हमको निमलिखित इस्थिति को, ये निमलिखित जो इस्थितियां बताई गई है तो हमको ये दर्शाना की EF समांतर है क्योवार के, इसको हमको सिद्ध बताना है बताना क्या है? हमको इसमें थैलस के परमे हम पढ़ी चुके हैं विलोम भी पढ़ चुके हैं तो थैलस के परमे का विलोम यूज करेंगे इसमें तो येुज़ा, इस भुजा की समानतर कब होगा? जब इन भुजा fare इस भुजा के क्या आदा है या देखो P E का अनुपाथ E Q के बराबर P F का अनुपाथ E, F R के या P E अनुपाथ P Q या बराबर P F अनुपाथ P R अब इतर देखो EQ अनुपाथ PQ FR अनुपाथ PR ये बराबर जाए इन तीनों में सी अगर कोई आता है तो हम कहा सकते हैं कि ये भुजा इस भुजा की जा है समानता है अब देखिए हम लोग पहला कोईशन देखेंगे PE बराबर 3.9 PE बराबर 3.9 सेंटी मीटर उसके बादнить PE बराबर 3 सेंटी मीटर 3 सेंटी मीटर हो गा P ये बराबर 3가지 दसमलों छो आऊइ उसके बादों ये आफे पार बराबर 2 दसमलों 4 सेंटी मेटर अब देखो लाओ देखा देखा देखो ओम सा ये वाला है ये पहले वाला ही है तो P E E Q बराबर P F F R P E का मान किनना है 3.9 E Q का मान 3 P F का मान 3.6 और F R का मान 2.4 इसको हम सॉल्व कर लेते हैं तो चलों सॉल्व करें तो ये आया आएगा इधर सॉल्व कर देखा देख लेने करके आठ देखे ये इसके बराबर आदा है इसका मलब ये बराबर नहीं है हम इससे कह सकते हैं कि E F जो हुजा है Q R के समानतर नहीं है मलब ये हुजा इस हुजा के समानतर नहीं है तो E F समानतर नहीं है किसके Q R के समानतर नहीं है ये पहला आपका था दूसरा कंडिशन अब देखेंगे अब लोग दूसरा कंडिशन क्या है ये पहला दूसरा कंडिशन क्या है P E बराबर 4 सेंटीमेटर उसके बाद में Q E बराबर 4 दसमलो 5 सेंटर P F बराबर 8 सेंटीमेटर R F बराबर 9 सेंटीमेटर अब देखा जाए इस का अनुपाद अगर इन दोनों का अनुपाद इन दोनों के अनुपाद के बराबर आएगा तो ये रेखा इस रेखा भी क्या जाएगा समानतर हो जाएगा आब देखा जाए पी ए अपान एक्यू बराबर पी एफ एफ आर पी का मार्ण चार इस का मार्ण चार दसमलो पांच अगरे पी एफ का मार्ण आठ एफ आर का मार्ण ना हो गया हो गया अब देखिए यहां से अब हम इसको सॉल कर लेते हैं आठ नौ आठ बटे नौ बराबर आठ बटे नौ आठ बटे नौ बराबर आठ बटे नौ अता यह चीज इसके बराबर है तो हम कह सकते हैं क्या कह सकते हैं कि इफ समांतर होगा क्यू आर के इफ समांतर होगा क्यू आर के यह दूसरा कंडिशन मलत भी यह हुजा इस होजा की क्या होगा समांतर होगा क्या होगा जब इन दोनों का अनुपात इन दोनों के अनुपात की क्या हो जाए बराबर हो जाए अब लोग तीसरा कंडिशन देखेंगे तीसरा का कंडिशन देखेंगे पी क्यू बराबर एक दस्मलो दो आठ पी क्यू बाने यहां से यहां एक दस्मलो दो आठ से उनकी मिटर उसके बाद में पी आर बराबर दो दस्मलो पांचे पी आर यहां से यहां दो दस्मलो पांच छे सेंटी मीटर उसके बाद में PE बराबर PE बराबर किना 0.18 यहां से यहां तक आपका 0.18 सेंटी मीटर उसके बाद में क्या है PEF बराबर 0.15 PEF यह वाला 0.10 वालो 6.3 सेंटी मीटर इसलिए लाइनिंग बना दिये है यहां से यहां है यहां से यहां तक इतना है यहां से यहां तक वाला इतना है यह वाला इधर है आपका यह वाला इधर है यह कहुंसा कंडिशन आपको दिख रहा है पी क्यू ये वाला कंडिशन है ये वाला कंडिशन है पी अपान पी क्यू पी अपान पी क्यू बराबर पी अफ अपान पी आण और चलो रखा जैमाल P V कामाल 0.18 बटे P Q कामाल 2.8 बराबर इधर 0.6 तीन बटे 2.56 देखो दस्मलों के यह चीज इसके बराबर नहीं आ रहा है यह चीज इसके बराबर नहीं आ रहा है आप कार्ट लिखेंगे नहीं कर देगा तो इसके बराबर नहीं आ रहा है कि आपके दूसरा क्वेश्चन हो गया अब लोग तीसरा क्वेश्चन देखेंगे कि क्वेश्चन नमबर अब तीसरा देखेंगे लिखा क्या है आकरती में आकरती इधर बना हुआ आपका देख लेजिए आकरती बना हुआ है यलियं यलियं समांतर है सी बी के यह यलियं समा इसमांतर है ये भुजा हमको ये क्या करा दिया और सिद्ध कीजिए कि क्या सिद्ध करना है जहां से देखें सिद्ध कीजिए कि कि एयम एम माने ये एबी माने ये भुजा एयम एबी एबी एयम ये भुजा हो गया उसके और में एयन अपान एडी ये ये कुछ से दिखाना है तो पहले जो दिया हुआ उसको में रिखेंगे दिया है क्या दिया हुआ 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 क्या दिया तिरुज ABC में क्या होगा AM upon AB बराबर पहले AM लिया है तो इसका लेंगे AL upon AC ये कहां से आया कहां से आया हम लोग पढ़े हैं इसका परमे थैलस का परमे समीकर नमबर एक उसके बाद मैं देखो तिरुज तिरुज ADC में तिरुज ADC में क्या होगा तिरुज ADC में A ये या न अपान AD AN अपान AD AN अपान AD फिन ये पहले लिये थे तो इधर लेंगे AL अपान AC समीकर नमबर दो AL अपान AC फिन से देख लो एक बाद ये कहां से आया है इसको भी लिए थेल्स के पर्मे से थेल्स पर्मे से अब इसके बाद में AM पहले लिये तो AL अपान AC समीकर नमबर एक हो गया समीकर नमबर दो में AN अपान AD AN अपान AD उसके बाद में AL अपान AC AL अपान AC अब देखो समीकर नमबर एक और दो में ध्यान से देखो समीकर नमबर एक और दो में यह बराबर एक साइट बराबर तो दूसरा साइट अपने आप क्या जाएगा बराबर हो जाएगा समीकार नंबर एक और दो से समिकार नंबर एक और दो से क्या होगा समिकार नंबर एक और दो से क्या होगा A.M. अपान A.B. इसका ये सैड ले ले रहे है A.M. अपान A.C. दिखे दर A.C. A.L. नहीं ये सैड नहीं A.D. यहाँ A.D. है ध्याँ से दिखे A.D. हमको लाना क्या था A.M. अपान A.B. A.M. अपान A.B. बराबर A.M. अपान A.D. हमको ये सिद्ध करना था सिद्ध होगे है